Welcome to my channel. जैसा कि SSC CGL, SSC CHSL, CGL over हो गया है, CHSL स्टार्ट हो गया है, उसका EXAM ANALYSIS करने वाला हूँ मैं। किस टॉपिक पर क्वेश्चन आए हैं 9 मार्च को और 10 मार्च की सुबह को, मैं उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। उन टॉपिक के सिंपल क्वेश्चन, उन टॉपिक के सिंपल क्वेश्चन करने हैं आपको, सिर्फ सिंपल क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन करने हैं, ना कोई हार्ड क्वेश्चन करना है, ना बिल्कुल सिंपल जो वन लाइनर क्वेश्चन है वे सोल्व करने हैं आपको, उसी के आधार पर आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे कि सबसे पहले क्वांटिटी एप्टीट्यूड यानी मैथ की बात कर लेते हैं। मोस्टली पोर्शन जो है ज्योमेट्री, मेंसुरेशन और डीआई से आ रहा है। देखो तीन क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन छः और चार दस, दस से बारह क्वेश्चन ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, डीआई से आ रहा है। मेंसुरेशन का जो है फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, ज्योमेट्री के फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। डीआई के, डीआई तो, डीआई तो मिक्स आती है हमेशा, उसमें आपको पता होना चाहिए। टॉपिक क्या क्या है। सबसे पहले तीन टॉपिक तो आपको करने हैं, geometry, mensuration, DI. Number system, algebra भी करना है। ये कर लोगे आप, सोलह, सोलह क्वेश्चन आपके ऐसे ही हो जाएंगे, सिक्सटीन क्वेश्चन आपके कंप्लीट। बट आपको मैं बार बार यही कहूँगा, सिंपल क्वेश्चन करने हैं, ज़्यादा लॉन्ग क्वेश्चन नहीं करने, ना हार्ड क्वेश्चन करने। कैलकुलेशन थोड़ी बहुत कैलकुलेशन अगर आ रही है थोड़ी सी तो मेंसुरेशन में हार्ड आ रही है, कैलकुलेशन थोड़ी सी मेंसुरेशन में हार्ड आ रही है, और सब सिंपल है। Compound interest, profit and loss जरूर कर लेना, प्रॉफिट और लॉस कर लोगे तो डीआई आराम से बन जाएगी। ओके, ये तो हो गया आपके मैथ के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग की बात करते हैं, आपको क्या करना है, सबसे पहले coding, decoding, direction, distance and direction, analogy और मिरर इमेज, ये चार टॉपिक कर लेने हैं। इनके अच्छे क्वेश्चन कर लेना, चार टॉपिक कर लेने हैं आपके, दस क्वेश्चन कंप्लीट, पच्चीस में दस क्वेश्चन कंप्लीट। और कैलेंडर, कैलेंडर भी आ रहा है इस बार, कैलेंडर भी आ रहा है इस बार, calendar out, out one odd तो आपको वहीं जाके पता चलेंगे कि किस तरह के आ रहे हैं, क्योंकि आउट वन ओड में तो बस आपको माइंड लगाना होता है, थोड़ा सा देखना होता है, वहाँ आपको क्लिक कर जाएगा। तो इसका तो कोई आपने पहले से प्रैक्टिस कर रखी होगी आउट ओड वन आउट की। तो यहाँ से आपके फिफ्टीन क्वेश्चन हो जाएंगे। और आपके फोल्डिंग पेपर से, फोल्डिंग पेपर क्वेश्चन तो आसान आते हैं बहुत, वहाँ से कर सकते हो आप। ओके, नेक्स्ट इंग्लिश, इंग्लिश में क्लोज डैश आ रहा है, spelling error, active post, active passive, one word substitution और एंटोनिम सिनोनिम। आप ये तीन टॉपिक कर लेना, एक तो स्पेलिंग एरर और एक्टिव पैसिव और पैराजम्बल और एंटोनिम सिनोनिम। मोस्टली क्वेश्चन यहाँ से आ जाएंगे, सिक्सटीन टू एटीन क्वेश्चन यहाँ से आ जाएंगे आपके इन चार टॉपिकों से। इन चार टॉपिकों से सिक्सटीन और एटीन क्वेश्चन आ जाएंगे, आप ये करके जा सकते हैं। अब जनरल अवेयरनेस की बात करते हैं, यानी कि जीके में क्या आ रहा है, करंट अफेयर में। करंट अफेयर में मोस्टली डांस आ रहे हैं, डांस फेस्टिवल जैसे यस, यशगान है कर्नाटका का होता है, मोनिटियम आंध्र प्रदेश। आर्टिकल, आर्टिकल पढ़ लेना, आर्टिकल आप पांच पार्ट पढ़ लेना, उनमें से आ जाएगा। डीपीएसपी पढ़ लेना, फंडामेंटल राइट्स पढ़ लेना, सिटीजनशिप वाले आर्टिकल पढ़ लेना और यूनियन टेरिटरीज वाले आर्टिकल पढ़ लेना, इनसे आ जाएंगे। और प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट और पीएम के आर्टिकल और पढ़ लेना, प्रेसिडेंट और पीएम के आर्टिकल और पढ़ लेना, इतना बहुत है आपको जीएस के लिए। फीफा वर्ल्ड कप पे क्वेश्चन आया था कल, बुक, बुक और ऑथर पर क्वेश्चन आ रहे हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम पर आ रहे हैं, इंटरनेट पर आ रहे हैं, कॉमनवेल्थ गेम पर क्वेश्चन आ रहे हैं। कोरोना की थीम पूछी थी कल, अब दो हज़ार ये पूछ सकता है सबसे पहले वैक्सीन किसे लगी थी इंडिया में, तो मनीष, मनीष नाम याद रखना, मनीष, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। Height of troposphere, height of troposphere कैसे, मतलब लेयर होती है ना, जैसे स्टे-, सबसे पहले स्ट्रेटोस्फीयर होता है, फिर ट्रोपोस्फीयर होता है, फिर मीजोस्फीयर होता है, फिर थर्मोस्फीयर होता है, तो कितनी हाइट पर होता है, तो सबसे पहले तो ये होता है fifty kilometre, fifty kilometre trop stratosphere, फिर ये होता है एट्टी किलोमीटर, फिर ये होता है ऐसी ऊपर को बढ़ते चले जाते हैं, इतने किलोमीटर होते हैं। तो ये डिस्टेंस पूछी थी। अब ये पूछ सकता है कि ओजोन किस में होती है, ओजोन ट्रोपोस, ओजोन जो है स्ट्रेटोस्फीयर में होती है, ट्रोपोस्फीयर में होती है, इनमें से क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आपको याद रखना है ओजोन जो है स्ट्रेटोस्फीयर में होती है, ठीक है, ये याद रखना है। एरोप्लेन कहाँ उड़ते हैं, एरोप्लेन यहाँ उड़ते हैं, यहाँ दूसरी लेयर में, ठीक, वो सॉरी पहली लेयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ज़्यादा कुछ नहीं आ रहा, मतलब बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है क्वेश्चनों पे। सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं मैथ, मैथ के और रीजनिंग के, बस उन पर फोकस करना है, अपने माइंड कॉन्सेंट्रेट करना है, वहाँ आप क्वेश्चन को आराम से कर लेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, चैनल को शेयर करना।